तो जिसको जो बंदा वेल्डिंग इंजीनियर हो, फैब्रिकेशन इंजीनियर हो, क्वालिटी इंजीनियर हो, बा आप जिधर भी आपको फैब्रिकेशन रिलेटेड बा किधर भी आपको काम कर रहे हो बा काम नहीं कर रहे हो, कॉलेज स्टूडेंट हो, आपको ये सब चीज जानकारी जरूरत है। क्यों ना आप एक कंपनी में जाओगे ये सब चीज कोई बताएगा नहीं, मैं आप लोग को लिख के देता हूँ, कोई बताएगा नहीं। तो आप लोग को जानकारी के लिए, आपको खुद को डेवलपमेंट करने के लिए, आप अच्छा कंपनी पे नौकरी मिलने के लिए आपको ये सब चीज सीखने पड़ेगा, खुद को सीखने पड़ेगा। कोई आदमी तुमको सिखाएगा नहीं, मैं आप लोग बताता हूँ, कंपनी पे कोई आदमी सिखाएगा नहीं। तो तुम लोग को खुद को सीखने के लिए आप लोग को मेरा चैनल फॉलो कीजिए, मैं आप लोग को एक एक चीज, बारीक बारीक चीज आप लोग को बताऊंगा। हेलो दोस्तों, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं हरे कृष्णा। आज आप लोग को बहुत ही एक बढ़िया टॉपिक लेकर आई हूं, जो पिछले वाला वीडियो में आप लोग देखा है, जो 1 2 3 4 नंबर सीरीज पे, इसमें हम लोग वेल्डिंग का एक बेसिक ट्रेनिंग हम लोग को आप लोग को दे रहा हूं। तो इसमें आज आप लोग को जो बताने वाला हूँ flux core welding arc welding बारे में, फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग क्या है उसका बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोग को बताऊंगा। उसमें आप लोग क्या होगा, बहुत ही तरीके से आप लोग बेनिफिट मिलने वाला है। फ्लक्स कोर अंदर में क्या रहते हैं, फ्लक्स कोर का टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या रहते हैं, फ्लक्स कोर इलेक्ट्रोड क्या रहते हैं, उसको केमिकल कंपोजिशन क्या रहते हैं, ये सब चीज बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट आपको मिलने का। तो वीडियो बहुत ही बढ़िया होगा, उसका एप्लीकेशन भी क्या होगा, वीडियो बहुत ही बढ़िया होगा। आप लोग ध्यान से आपको समझ में, जिसको समझ में नहीं आएगा प्लीज कमेंट करके बताइए। जो new member, I please to request to you, please subscribe my channel. And video शुरू करते हैं। पहले शुरू करते हैं फ्लक्स कोर क्या है एक्चुअली। लेकिन FCAW मतलब फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग, ये क्या है तो ये पहले जानकारी जरूरत है। Flux core is a mixture of various metal, chemical and alloy materials. The primarily protect molten weld metal from the contamination of oxygen, nitrogen and other atmosphere. मतलब क्या है, फ्लक्स एक तरह का मटेरियल है, मिनरल्स है, उसमें एक केमिकल्स रहते हैं, एक इसमें एक एलॉय मटेरियल रहते हैं। उसमें क्या करते हैं, जो वेल्ड है, वेल्ड जो जिसमें हम लोग वेल्डिंग कर रहे हैं, उसको उसका जो वेल्डिंग के ऊपर एक लेयर बनाता है, एक प्रोटेक्ट करता है, उसको ढक के रखता है। तो उसमें किसके ढक के रखता है, बाहर का जो एटमोस्फियर है, बाहर का जो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन मोनोऑक्साइड जो भी आपको दिखाई दे रहा है, मतलब ऑक्सीडेशन से फ्लक्स क्या करते हैं, बचा के रखता है, उसको ढक के रखता है, तो इसको क्या बोलेगा, फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग। तो उसका एडवांटेज क्या है, किस लिए हम लोग फ्लक्स कोर हम लोग करते हैं। Additional of content chemicals and alloys help to control arc stability and mechanical properties. तो क्या करते हैं, तो उसका जो वो कारण पे हम लोग को क्या करते हैं, उसका जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज रहते हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ, आपका बेंड स्ट्रेंथ, उसका हार्डनेस स्ट्रेंथ, तो स्टेबल रहता है, उसको कोई चेंजेस नहीं रहते हैं, चेंजेस होता नहीं है। मटेरियल का जो रहता है वो भी वेल्डिंग के वो सेम चीज आता है। और क्या रहता है उसका जो आर्क स्टेबिलिटी, आर्क स्टेबिलिटी मतलब क्या, जो मतलब जब वेल्डिंग कर रहे हैं हम लोग, जब वेल्डिंग करने के टाइम पे आपको दिखाई देगा जो आग जल रहा है, मतलब जो बर्न हो रहा है मटेरियल, जो जिसमें वेल्ड पुल के ऊपर एक जो आपको आग का जो दिख रहा है, जो आपको लुमिनस आ रहा है, तो वो चीज आपको आर्क स्टेबिलिटी मतलब कंटिन्यूअस रहेगा, मतलब बंद होगा चलेगा, बंद होगा चलेगा, ऐसे नहीं है। स्टेबिलिटी मतलब कंटिन्यूअसली शुरू से एंड तक जो आर्क स्टेबिलिटी दे रहा है वो स्टेबिलिटी कंटिन्यू है, और जो आर्क का जो पावर जनरेट दे रहा है, जितना दे रहा है वो स्टेबिलिटी रहेगा। तो फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग के अंदर तो मैं बताऊंगा फ्लक्स कोर जो बता रहा स्टेबिलिटी, मतलब जो आर्क जनरेट हो रहा है इधर, जो मेटल जनरेट हो रहा है इधर, तो ये जगह पे आपको क्या स्टेबिलिटी रहेगा, आर्क जो है वो कंटिन्यूअस रहेगा, आपको कम ज्यादा भी नहीं होगा, डिक्रीज भी नहीं होगा, इंक्रीज भी नहीं होगा, जो रहेगा स्टेबल रहेगा। तो फ्लक्स कोर आर्क वेल्डिंग के अंदर क्या है एक्चुअली, इसका अंदर जो रहते हैं पूरा ओवरऑल आपको दिया है, पूरा इधर है ना, पूरा ओवरऑल दिया है आपको, तो उसको कैसे समझ में आना चाहिए आपको। तो पहले है मैं बात करूंगा जो फ्लक्स कोर वायर है, तो उसको वायर का अंदर क्या रहता है मैं पहले बताऊंगा। पहले ये जो वायर है वो ट्यूबुलर रहता है। ट्यूबुलर मतलब क्या है, जो ट्यूब मतलब हॉलो रहते हैं, तो उसका अंदर क्या रहता है, पाउडर। ये जो दिख रहा है ना पाउडर, ये जो दिख रहा है ना, ये पाउडर रहता है। पाउडर मतलब इसका फ्लैक्स रहता है इसका अंदर। तो उसका अंदर क्या रहता है, फॉर्मिंग मटेरियल्स एंड ऑल्सो उसका chemical composition, all everything is इसका अंदर रहते हैं। उसके बाद और क्या रहता है, ये जो दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है ना आपको, आर्क शील्डिंग कर रहे हैं, मतलब जो पहले जो फ्लैक्स है उसको सील्डिंग कर रहे, ढक रहा है, मतलब बाहर से जो एटमोस्फियर है वो एटमोस्फियर से ढक रहा है मटेरियल को। ढकेगा तो क्या होगा, आपको जो ऑक्सीडेशन है वो बचाएगा, ऑक्सीडेशन से वेल्ड को मतलब वेल्डिंग को बचाएगा, उसको प्रॉपर तरीके से वेल्डिंग होगा, मटेरियल टू मटेरियल प्रॉपर तरीके से ज्वाइन होगा, तो उसमें क्या रहेगा, बहुत ही बढ़िया आपको वेल्डिंग ज्वाइंट बढ़िया रहेगा। तो और क्या रहते हैं, आर्क एंड मेटल्स ट्रांसफर, मतलब जो मेटल्स ट्रांसफर हो रहे हैं, मतलब ये जो ट्यूबलर जो इलेक्ट्रोड दिख रहे हो, ये तो बाहर का तो मेटेरियल है, ये तो मेटल है, अंदर का फ्लैक्स है, फ्लैक्स ऊपर में आता है, जो स्लैग मोल्टेन स्लैग बोल रहे हैं, वो फ्लैक्स जलने के बाद वो मोल्टेन स्लैग होगा, बट वो जो मटेरियल है ट्यूबुलर मटेरियल है, वो ट्यूबुलर मटेरियल क्या होगा, आपको बाहर से ढक के रखेगा, बाहर से ढक के रखेगा। आर्क एंड मेटल तो जो ट्रांसफर हो रहा है, वो जो बाहर का जो ये दिख रहा है ना, बाहर का जो मेटल है उसको वो क्या करता है, इधर गलता है, मेटल गलता है, आर्क बेस से मेटल गलता है। गलने के बाद उसके बाद क्या होगा, गलने के बाद ये मटेरियल मतलब ये जो मेटल और इसका जो इलेक्ट्रोड का जो मेटल दोनों मिलके इधर एक लेयर तैयार करेगा, लेयर तैयार करेगा। उसके बाद क्या होगा, ये मोल्टेन स्लैग, मतलब जो मोल्टेन स्लैग मतलब क्या है, जो फ्लैक्स अंदर में जो है बर्न होने के बाद क्या होगा, एक स्लैग तैयार होगा, ये ऊपर में एक आस्तरण तैयार करेगा, ऊपर में ये लेयर तैयार करेगा। लेयर तैयार करेगा क्या होगा, उसको भी मिट्टी तो ढक रहा है, वो वेस्टेज बाद में वो निकल जाता है। तो वो ये है आपको जो wire guide and contact tube, मतलब ये जो कॉन्टैक्ट ट्यूब बोलते हैं हम लोग, ये वाला कॉन्टैक्ट ट्यूब इसको इधर है। तो ये है मोल्टेन सॉलिडिफाइड स्लैग। स्लैग किसको बोलते हैं, जो अब हम लोग फ्लैक्स वेल्डिंग होने के बाद जो सॉलिड होता है, जो एक जो मेल्टेन था, मोल्टेन होने के बाद एक स्लैग तैयार होता है, ये ऊपर में एक लेयर तैयार होता है। जैसे वो सिल्डेड मेटल में जो इलेक्ट्रोड, जैसे वो रॉड वाला जो इलेक्ट्रोड होता है उसमें एक जो लेयर तैयार होता है, फ्लैक्स कोर में भी सेम चीज सेम इलेक्ट्रोड जैसा एक तैयार होता है। ये मिग का वेल्डिंग जैसा, ये क्या है, एक सॉलिड रहते हैं, एक कंटिन्यूअस फीडबैंड रहते हैं। और क्या है, वेल्ड मेटल, इसका जो वेल्ड मेटल है वेल्ड मेटल है, और ये वेल्ड पूल है, मतलब जो वेल्डिंग कर रहे हैं उसको बोलते हैं वेल्डिंग पूल। ये फ्लैक्स कोर का जो आपका जो मेन क्या है, मतलब एक छोटा सा वेल्डिंग का जो वेल्डिंग किधर होता है और उसका स्ट्रक्चर क्या है, मैं आप लोग को दिखाया। फ्लैक्स किधर वेल्डिंग हो रहा है तो उसका जो एप्लीकेशन फ्लैक्स कोर FCAW FCAW ये किधर किधर एप्लीकेशन है वो आप लोग को जरूरत है, आपको जानकारी भी जरूरत है। It is use for manufacture automobile bodies, जो कार बॉडीज होते हैं वो भी उधर यूज होता है। और क्या होता है, एयरक्राफ्ट फ्रेम पे भी यूज होता है। और क्या होता है, रेल वागन्स पे स्ट्रक्चरल वर्क पे भी यूज होता है, टैंक पे भी यूज होता है, फर्नीचर पे यूज होता है, बॉयलर प्रेशर वेसल भी यूज होता है, जनरल वर्क पर शिप बिल्डिंग से भी यूज होता है। जो जहाज बनते हैं उसका भी उधर भी फ्लैक्स कोर यूज होता है, जिसमें हम लोग FCAW flux core arc welding जो इसका एप्लीकेशन है, मतलब इसको उपभोक्ता है। उसको फ्लैक्स को जो वायर है आप लोग को बताया, तो उसको वायर को क्लासिफिकेशन कैसे करेगा, तो उसको बहुत सारा वायर है, तो फ्लैक्स कोर है, मिग वेल्डिंग है, SS है, तो उसका FCA का जो हम लोग वायर को पैसे पहचानेगा तो उसका भी एक कोड रहता है। आप लोग को जानकारी बहुत ही जरूरत है क्लासिफिकेशन ऑफ फ्लैक्स कोर। तो कोई इंटरव्यू आप जाने के बाद आप लोग को पूछेगा, जरूर पूछेगा कंपनी के, तो आपको जो फ्लैक्स कोर रोलिंग है तो उसका ग्रेड क्या है, मेटल ग्रेड क्या है, तो आप लोग को जानकारी जरूरत है। क्यों ना आपको मेटल ग्रेड मालूम नहीं है मतलब आपको कुछ भी मालूम नहीं है। आप फैब्रिकेशन करो और वेल्डिंग इंजीनियर करो और आपको वेल्डर बनो और किधर भी जो भी करो, तो आपका भी एक मेटल जो वेल्डिंग करो उसका ग्रेड का भी जानने का जरूरत है आपको अच्छा कंपनी में नौकरी करने के लिए। तो ये क्या है, ये वेल्डिंग इलेक्ट्रोड क्या है, ई मतलब इलेक्ट्रोड, 7 मतलब क्या है उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल मतलब क्या है, वो जो टेंसाइल स्ट्रेंथ वो क्षमता कितना है उसका, वो कितना तक आपको टेंसाइल खींच सकते हैं, खींचने के बाद वो तो वो ब्रेकिंग होगा। तो वो बोल रहे हैं, ये क्या बोल रहे हैं, मिनिमम UTS 70,000 PSI, 70,000 PSI मतलब क्या 70 KSI उसका आपका उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ है। जीरो मतलब क्या है, उसका वेल्डिंग का पोजीशन, मतलब इसका ऑल पोजीशन, ऑल पोजीशन मतलब ओवर भी मार सकते हैं, ऑल पोजीशन मतलब क्या है, ओवर भी मार सकते हैं, वर्टिकल मार सकते हैं, vertical up, vertical down, right hand position, left hand position, 2G position, overhead, 5G, 6G, सब पोजीशन में मार सकते हैं, ऑल पोजीशन पे आप लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। तो उसका क्या है, टी मतलब क्या ट्यूबुलर, टी मतलब क्या है ट्यूबुलर, ट्यूबुलर मतलब क्या है, आपको पहले जो बताया जो अंदर में जो ट्यूबुलर इलेक्ट्रोड मतलब अंदर में फ्लैक्स है, इसलिए बोलते हैं ट्यूबुलर। तो वो आपको वो आपको जानकारी बहुत ही जरूरत है। तो इसके लिए बोलते हैं tubular electrode. Tubular electrode, flux को ट्यूबुलर इलेक्ट्रोड, टी मतलब क्या है, ट्यूबुलर इलेक्ट्रोड। और आपको एस रहेगा तो सॉलिड रहेगा, तो वो एस नहीं है, ये ट्यूबुलर इलेक्ट्रोड है, इसका अंदर फ्लैक्स है। और वन मतलब क्या है, type of gas, unstability and performance, मतलब उसका जो कौन सा गैस यूज कर रहा है, वो हम लोग CO2 gas use कर रहे हैं ना, कौन सा CO2 plus argon gas use कर रहे हैं, उसका जो क्लासिफिकेशन इसलिए 1 पे देता है। 1 मतलब क्या है, इसको CO2 gas use कर रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट, इसका ER70A6, ये भी मिग वेल्डिंग का इलेक्ट्रोड है, ये भी आपको जानकारी बहुत ही जरूरत है। तो ये भी बहुत कंपनी पे आपको इंटरव्यू में जाके आपको जरूर पूछेगा। ये आपका मिग वेल्डिंग के पास CO2 welding आपको बोलते हो ना, CO2 welding, उसका मिग उसको वायर था, इलेक्ट्रोड वायर था, उसका क्लासिफिकेशन क्या है आपको पता, उसका क्लासिफिकेशन क्या है वो बताओ। तो आपको जानकारी नहीं है तो बहुत ही गंदा बात है, वो चीज बहुत ही शर्म का बात होगा, तो आपको भी वो जानकारी जरूरत है। ई मतलब क्या है, इलेक्ट्रोड, are मतलब, ई मतलब क्या है इलेक्ट्रोड, are मतलब क्या है उसका रॉड, 70 मतलब क्या है उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ। आपको जो बताया टेंसाइल स्ट्रेंथ तो 70,000 PSI, उसको क्या बोलते हैं 70 KSI। हम लोग एस मतलब सॉलिड, एस मतलब सॉलिड, और एक्स मतलब उसका केमिकल कंपोजिशन, मतलब उसको केमिकल कंपोजिशन वो जिंक है, उसको लो कार्बन स्टील है, उसको एल्यूमिनियम जिंक है, मैंगनीज है, उसको कौन सा है, सिलिकॉन है, सिलिकॉन मैंगनीज है, तो वो आपको दिखाता है। तो वो कोई टाइटेनियम मिक्स है क्या, तो वो उसका केमिकल कंपोजिशन उसको डिनोट करता है एक्स को, एक्स को डिनोट करेगा उसका केमिकल कंपोजिशन। मतलब मिग वायर का और जो 7018 होता है रॉड वाला जो होता है ना, वो उसको क्लासिफिकेशन क्या है वो बताओ। तो अब आपको जो इलेक्ट्रो SMAW वाला, SMAW मतलब क्या है, SMAW shielded metal arc welding. Shielded metal arc welding पे क्या होता है, जो इलेक्ट्रोड यूज कर रहा है उसका क्लासिफिकेशन क्या है, आप लोग को जानकारी भी जरूरत है। ई मतलब क्या है इलेक्ट्रोड, ई मतलब क्या है इलेक्ट्रोड, 70 मतलब क्या है उसको टेंसाइल स्ट्रेंथ बा उसको बोलते हैं 70,000 PSI और 70 KSI हम लोग ट्रांसफर करेगा तो PSI को KSI में ट्रांसफर करेगा तो 70 आता है। तो वन मतलब क्या उसका ऑल पोजीशन, मतलब ओवरहेड, फ्लैट, हॉरिजॉन्टल, जो भी आपको दिखाई देगा, ओवरहेड हो सकते हैं, आपको वर्टिकल हो सकते हैं, उसको क्या होता है हॉरिजॉन्टल हो सकते हैं, उसको 2G position हो सकते हैं, 3G position हो सकते हैं, 5G हो सकते हैं, उसको 6 हो सकते हैं, एनी पोजीशन आप लोग वेल्डिंग कर सकते हो। ये क्या होता है, ऑन वन जब लिखा रहेगा तो अब AR1 उसको 8 क्या लेकर लिखा रहेगा, उसको लो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बोलते हैं ना हम लोग, low hydrogen potassium iron powder, वो जो वो है ना, वो उसको ही बोलते हैं हम लोग को, उसका केमिकल कंपोजिशन। हम लोग और भी उसको डिनोट करते हैं, उसको एसी और ना डीसी है वो डिनोट करते हैं। एसी मतलब ऑल्टरनेटिव करंट, डीसी मतलब direct current electrode positive, और एसी मतलब क्या है आपको अल्टरनेटिव करंट, जिसको बोलते हैं डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव। मतलब क्या है, जो इलेक्ट्रोड रहेगा वो पॉजिटिव रहेगा, मतलब जो रॉड का जो रहेगा, एक मशीन आर्क वेल्डिंग, कोई भी मशीन वेल्डिंग मशीन पे आपको पॉजिटिव और नेगेटिव रहता है। तो एक आपको रहता है पॉजिटिव, आप लोग क्या करते हो इलेक्ट्रोड में लगा के रखते हो, और कोई कोई जगह पे मशीन पे रहते हैं रिवर्स पोजीशन भी रहते हैं, कोई नेगेटिव वाला आपको इलेक्ट्रोड में लगा रहता है, कभी कभी पॉजिटिव वाला अर्थिंग में लगा रहता है। तो कोई कोई उल्टा भी होता है, नेगेटिव वाला जैसे माइनस वाला जॉब पे लगा रहता है, मतलब अर्थिंग में लगा रहता है, और पॉजिटिव वाला आपको किधर लगा रहता है तो इलेक्ट्रोड में लगा रहता है। इसका जो इलेक्ट्रोड का क्लासिफिकेशन में दिया है 6010, उसका क्या है डीसी ईपी मतलब क्या है इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, उसको क्या है एसी करंट पे नहीं है, ऑल पोजीशन पे आप कर सकते हैं। DECP मतलब direct current electrode positive, minimum जो हाई पाउडर एंड स्पैटर वो कर सकते हैं। 601111 E मतलब इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, ये एसी करंट पे चलता है, ऑल पोजीशन पे। DEEP मतलब डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, वो भी चलता है। 6013 electro positive and electro negative, तो उसमें एसी करंट पे रहते हैं, ऑल पोजीशन रहते हैं, उसको बोलते हैं permanent penetration is low, low penetration is generally use होता है। 6013, 7014 DCEN पे यूज होता है, ऑल एसी करंट पे होता है, ऑल पोजीशन पे होता है, मिडिल पे यूज होता है, और उसके यूज क्या है smooth and easy and first time use होता है। 7018 उसको कॉमन रहते हैं, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव पे एसी करंट पे रहते हैं, ऑल पोजीशन पे रहते हैं, मीडियम रहते हैं, और लो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड इसको बोलते हैं हम लोग 7018 के वो लो हाइड्रोजन बोलते हैं हम लोग। 7024 क्या रहता है electrode positive, flat horizontal vertical भी मार सकते हैं हम लोग, लो उसको जो पेनिट्रेशन है वो लो है और smooth and easy and faster है। निकल क्रोमियम रहते हैं, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, एसी करंट पे चलते हैं, ऑल पोजीशन पे चलते हैं, लो उसमें कास्ट आयरन रहते हैं। तो 308L क्या है वो इसको टेंसिल जो हम लोग जो 308 हम इलेक्ट्रोड रहते हैं टेंसाइल मतलब स्टेनलेस स्टील को वेल्डिंग करने के लिए इलेक्ट्रोड है, उसको इलेक्ट्रोड पॉजिटिव रहता है, एसी करंट रहता है, ऑल पोजीशन में हम लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। उसको पेनिट्रेशन लो रहता है, उसको स्टेनलेस स्टील पे आप लोग को वेल्डिंग करता है। तो ये EP मतलब क्या है, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, और EN मतलब इलेक्ट्रोड नेगेटिव। ये है इसका क्लासिफिकेशन। तो जिसको समझ में नहीं आया ये सब चीज मैं पहले से बताता हूं, जो बंदा वेल्डिंग इंजीनियर हो, फैब्रिकेशन इंजीनियर हो, क्वालिटी इंजीनियर हो, बा आप जिधर भी आपको फैब्रिकेशन रिलेटेड बा किधर भी आपको काम कर रहे हो बा काम नहीं कर रहे हो, कॉलेज स्टूडेंट हो, आपको ये सब चीज जानकारी जरूरत है। क्यों ना आप एक कंपनी में जाओगे ये सब चीज कोई बताएगा नहीं, मैं आप लोग को लिख के देता हूं, कोई बताएगा नहीं। तो आप लोग को जानकारी के लिए, आपको खुद को डेवलपमेंट करने के लिए, आप अच्छा कंपनी पे नौकरी मिलने के लिए आपको ये सब चीज सीखने पड़ेगा, खुद को सीखने पड़ेगा। कोई आदमी तुमको सिखाएगा नहीं, मैं आप लोग बताता हूँ, कंपनी पे कोई आदमी सिखाएगा नहीं। तो तुम लोग को खुद को सीखने के लिए आप लोग को मेरा चैनल फॉलो कीजिए, मैं आप लोग को एक एक चीज, बारीक बारीक चीज आप लोग को बताऊंगा। और नया मेंबर जो है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, ये जरूर एक लाइक और शेयर एंड कमेंट जरूर करने का भाई, क्यों ना तुम लोग के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं। दोस्त लोग प्लीज सपोर्ट कीजिए मेरे को। Thanks for watching. जय हिंद।